दिपार निटिंग चैनल में मैं आज आपको बहुती जल्दी और बहुती कामल से बनने वाला डॉल का दिजाइन लेकर आई हूँ आप ये डॉल किसी भी साइज में बना सकते हैं और इस तरीके से की होल्डर भी बना सकते हैं और किसी भी पोड़ित में आप लगा सकती हैं देखे बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दि बन कर रेरी होता है देखे इसके लिए धागा लेना है धागा 20 से बाझना है आपको और B-Center से बानने के बाद थोड़ी नीचे से हम इसका स्वार मनानी है देखे इस तरीके से tight से बानना है आपको लपड़ते हुए एक दो बार और लपड़नी है और इसकी पिछी साइड में आपको कसकर बानना है देखे इस तरीके से बनाईएगा अच्छा है तो एक दुबर और नट लगा सकते हैं देखिए मैं इसमें लगा रही हूँ इसी तरीके से गाट लगा कर बनाएगा मैं फिंगर के लिए बना रही हूँ इसका लेंद 5 cm है और इस तरीके से बनाने के बाद देखिए इसका बिस सेंटर से आपको दो भाग में बातना है और यह बिस सेंटर में इस तरीके से राखना है थोड़ी नीचे से आपको फिर कॉस कर बानना है इस तरीके से लपेट भे बनाएगा दो चावार आपको लपेटना है और लपेटने के बाद पीछे साइड में आपको नाट लगानी है इस तरी के से अब देखिए ये नट लगाने के बाद आपको इस तरीके से इसका सेव देना है ये धाका आपको कट गरना है देखिए और ये इस तरीके से उपर के और खिचना है देखिए इस तरीके से इसका सेव बनाते हुए आपको बनानी है देखिए इसकी नीचे से हम दो भाग में इस तरीके से बातना है दो भाग में बातने के बाद देखिए इस तरीके से आपको एक दो तीन चार चार बाग में फिर बानना है देखिए इसमें मैं जिस तरीके से बना रही हूं इस तरी के से में आपको बताती हूं देखे इसका लेंध में ले रहूं यह 5 इन्च का है थोड़ी ज़्ञाधा राखना है आपको शारे 5 ंच गाते हैं ते देखे इना थागा लेना है इस तरी के से दोगर कर और फिर नीचे निचे से आपको इस तरीके से लग लगानी है थोड़ी टाइट गरना है आपको और नीची के ओर खिचना है दागा और फिर दूसरी बार भी आपको इसी तरीके से थोड़ी नीचे से गाठ लगानी है है कि Rs थोड़ी दागा कीचना है फिर थोड़ी टाइट गरने के बाद इसका उपर फिर एक बार गांट लगाने है कि इस तरीके से ये धागा फिर नीची को और खिचना है और देखे ये ये धागा इस तरीके से खित्ती हुए आपको फिर गांट लगानी है एक बार इस तरीके से हम इधर चार बार गांट लगाएंगे देखे इस तरीके से आपको बनानी है अब देखे यह उपर का जो दागा है यह आपको बराबर सेव में कातना है देखे इस तरीके से बराबर सेव में कातना है यह सारी देखे इस तरीके से अब देखे दूसरी का भी इसी तरीके से गांट लगाते हैं बनाते हैं मैं बनाती हूं फिर आपको दिखाती हूं देखे इस तरीके से बराबर सेव में कातना है फिर आपको देखे इसकी अब हम आंक बनाएंगे देखे थोड़ी गयाप राखकर आपको सेलने हैं इस तरी के से देखिए थोड़ी लूज रहना है आपको और इसका नीचे में में गांट लगा रही हूं इसमें आपको टाइट गरना है इस तरी के से अब देखिए इसी वोल से में फिर दूसरी बार भी सीलती हूं फिर इदर भी इसी में से सीलने है आपको देखिए इस तरह के से बनानी है अब देखिए थोड़ी ग्याप छोड़कर आपको आँख पनानी है फिर दूसरी देखिए इस तरी के से देखिए फिर आपको एक बार और सिलने है इसी में से आपको सिलने है फिर देखिए इस तरी के से अब देखिए इतनी बनने के बाद इसका सेव थोड़ी दिना है आपको और देखिए इधर गाठ है गाठ के नीचे से आपको फिर शिलने है और लग लगाने है इस तरी के से अब देखिए यह में दागा कट गर रही हूं कट करने के बाद आप नट लगा सकते एक दो बार अब देखिए इसकी नीचे से हम फिर इसका माउथ बनाने वाले देखिए इस तरी के से अब देखिए इसकी नीचे से देखिए इधर से हम फिर सिलते हुए इस तरीके से बनाएंगे देखें अब इधर गाठ है गाठ के नीचे से आपको सिलने है और फिर इसी वोल से आपको फिर एक बार सिलना है इधर भी इसी वोल से सिलते हैं देखें इसका माउथ बनकर रेड़ी है और यह गाठ है गाठ के नीचे से आपको सिलने है और फिर इधर एक बार नट लगानी है देखें यह दागा में कट गर रही हूं और एक दो बार इसमें नट लगा रही हूं इसी तरीके से बनाईएगा अब देखें इसमें में कुलोथ बनानी वाली हूं यह किस तरीके से बनाना है मैं आपको बताती हूं और यह डल आपको कैसा लागा कमेंट करके बर जरूर ब म्याजिक लूप बनाने है को लोत बनाने के लिए देखे इस तरीके से अब इदर तीन चेन डालना है एक दो तीन तीन चेन डालने के बाद हम इदर डबल कुरिश से बिनाई बहिनते हैं इदर में 40 बार डबल कुरिश से बिनाई बहिन रही हूँ आप चाहिए तो डॉल का साइज का हिसाब से नापकर भी बनाया सकते ही देखे इस तरीके से चेन के उपर वाली चेन में कनेक गरनी है फिर तीन चेन डालना है इस तरीके से आपको उपहंट और ब्याक का दोनों लूप लेकर डबल कुरिश से बिनाई बेल लेना है इस तरीके से हम इधर 20 बार डबल कुरिश से बिनाई बिनते हैं इस तरीके से बिनाई आपको देखे इधर 20 बार डबल कुरिश से आपको फिर एट बार 20 बिन बेल लेना है देखे इस तरीके से आप देखे इसका उपर तीन चेन है इस इसकी उपर मेंहां कनेक गरनेगे देखे इस तरीके से बनानी है देखे ये कोई भी होल नाई है इसमें इस तरीके से बनाएंगे तो ये भी देखे सेम इसी तरीके से में बना रही हूँ आप चाहे तो टाइट बुनकर भी बनाज सकते हैं इसमें टाइट बुनकर बना रहे हैं एक, दो, तिन अब देखे ये चेन का है और ये चेन की बनानी के बाद ये दूसरी में फिर आपको डबल कुरे से बिनाय बेल लेना है मतलब सारी चेन में आपको डबल कुरू से बिनाई बेलने ना है इस तरी के से बनाईएगा और ये चेन है चेन की उपर वाले चेन में आपको कनेत गारनी है देखे इस तरी के से बनानी है आपको इसी बात को रिपीट गारनी है इसका उपर तीन चेन फिर सारी चेन से आपको डबल कुरू से बिनाई ब से फॉंट और ब्याक का दोनों लूप लेकर यह बात आपको ध्यान देना है और आप चाहे तो टाइट से भी बुन सकते हैं मैं इसमें लूज बना कर बना रही हूं देखे इतनी बनानी के बाद देखे यह चेन का है इसी का उपर वाले चेन में आपको कनेक गानी है देखे इस तरीके से आपको बनाती हुए जाना है इसका उपर देखे इसमें एक दो तीन चार पांच छे बार बना रहे हैं इसी तरीके से मैं इधर पांच में बनाती हूं देखे इसमें पांच बार बना चुकी हूं अब देखे तीन चेन बनानी है फिर देखे चेन से आपको जोड़ी moD 2018 2017 rider is a wise good भूरी रफित है अब सुरू से टाइट बुनकर बना रहे तो नीचे में और डाइट गरना आपको यह बात को ध्याना है में देखे इस तरीके से डबल कुरूज से बिने बिनते हुए जाना है देखे इसकी में लास्ट में आ रही हूँ यह चेन है चेन की उपर वाली चेन में आपको कनेट गरनी है देखे इस तरीके से आपको बनानी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नव, दस, एगारा है इधर डबल कुरू से बिनाई देखे फिर एक बार नट लगाएंगे और यह दागा कटगा नहीं आपको इस तरीके से अब देखे यह दागा इस तरीके से लगाईएगा और यह फुके नव, इसलिए आपको इस तरीके से बनानी है लगगाँएगा, जिसकी बज़े से आपको बुनाई में फिनिसिंग और मजबुत आ जाता है देखिए इस तरीके से बनाने के बाद दूसरी में देखिए एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नौ, दस दस डबल कुरिशी है और थाथ 20 डबल कुरिशी है इधर अब देखिए एक इस पेस में फिर आपको डबल कुरिशी बिने बेन लेना है देखिए इस तरीके से फिर चेन डालना है एक, दो, तीन, तीन चेन डालने के बाद फिर आपको इस तरीके से डबल कुरिशी बिने बेन लेना है सारी चेन से आपको डबल कुरिशी बिने बेन लेना है इस तरीके से दागा लग गरते हुए बनाएगा देखे इसी तरकी से बनाते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ देखे इधर ये बिच का चेन से भी आपको डबल कुरू से बिने बेन लेना है और देखे ये चेन है चेन की उपर वाली चेन में आपको कनेट करनी है देखे इस तरकी से बनाएगा और फिर इसका उपर आपको तीन चेन डालना है और फिर चेन से डबल कुरू से बिने बिननी है देखे इस तरकी से बनाएगा सारी चेन में डबल कुरू से बिनना है फर्ट और ब्याका दोनों लूप से सेम उसी तरकी से बनाना है जिस तरीके से हम बनाते आ रहे हैं उसी बात को रिपिर्ट करते हुए बनानी है आपको देखे इस तरीके से इधर हम चेन में कनेट करते हैं देखे इस तरीके से फिर तीन चेन डालना है फिर चेन से डबल कुरू से बिने इसी बात को रिपिर्ट करते हुए बनाईएगा शेम इसी तरीके से पांच बार बनाने के बाद आपको इस कटानी है इधर भी में पांच बार बना चुकी हूँ अब इसका उपर में कटाई गारती हूँ एक इस तरीके से गारना है यह मैं आपको देखाना जारी हूँ इस चेन से बनानी है डबल कुर से बिने के कि चालिए ढाज दोने लोप लेकर इस तरीके से चीन के ऊपर वाली चीन में आपको पर्वालई कनेक गान नहीं है बदेख्गे धागई कट गर रही हूं और धागा कट गरने के बाद ये धागा आपको लग गरना है ये बात आपको ध्यान देना है जितनी भी आपको वश्टे धागा है इसी तरीके से लग गरते होई बनाएगा मैं आपको बार-बार बता रही हूं अब देखे ये धागा भी मैं कट गर रही हूं देखे इस तरीके से बनाने के बाद देखे इधर एक दो तीन चार पांट छे और ये साथ इधर साथ डबल कोई से पीछे हम फिर ये मारकर लगाएंगे देखे फिर एक दो तीन चार पांट छे साथ की पीछे में हम फिर इधर भी इस तरीके से मारकर लगाने है देखे इस तरीके से बनाने के बाद अब इसका उपर आपको फिर डबल कुरीसे बीनाई बेन लेना है कि देखे ये सेंटर से ले रही हुँ मैं दोनों का इधर साथ और दुसरी साइड भी साथ लेकर और्था चोउदा डबल कुरिशिव बीनाइं से में फिर आपको दागा लगा कर बनाना बता रही हूं तीन चेन डालना है फिर देखे यह दो का इस पेसे इसी से आपको डबल कुरिशिव बीनाइं बेन लेना है और देखे इस तरीके से यह जो स्रेट धागा है यह प्ग औरना ज़रुरी है इसलिए मैं आपको देखा रही हूं इस तरीके से डवल कुरी से ढ़ना रही हूं। इस तर्के से अब फिर आपको इसी बात को रिपीट गरनी है दो डबल कुरुसे का बीच से आपको डबल कुरुसे बिने बेन लेना है इसी तर्के से बनाएंगे देखे इस तर्के से बनाती हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ अब देखे ये दागा में निकार रही हुँ फिर इधर भी में डबल कुरुसे बिने बेन रही हुँ देखे इस तर्के से बनानी है फिर एक चेन डालना है अब देखे इस तर्के से सारी चेन में से आपको सिंगल कुरुसे बिने बेन लेना है इससी तर्के से बनानी है आपको फंट और व्याक का दोनों लूप लेकर बनानी है अब देखे मैं लास्ट में आ रही हुँ इदर भी आपको सिंगल कुरुसे बिने बेन लेना है देखे इतनी बनानी के बाद इसका उपर आपको तीन चेन डालना है एक दो तीन चेन और फिर इधर ये चेन का है और दूसरी में आपको फिर डबल कुरे से बिने बेल लेना है एक दो तीन इस तरीके से ये चेन से काउडन करते हुए आपको बनानी है चार बार और फिर एक चेन डालना है अब फिर देखिए एक बार लूप लेना है फिर दूसरी में एक बार अब तीसरी में एक बार लेकर फिर तीन का एक बने बेल लेना है पिर इसके उपर पांचेन डालना है अब देखिए इतनी बनानी के बाद इदर देखिए ये सेंटर से आपको चार डबल कुरी से छोड़कर इस तरीके से सिलिबिष्टिज लगानी है एक बार लगाने के बाद ये दागा आपको इस तरीके से खिजना है देखिए अब ये दागा में लग लगात रही हूँ देखिए इस तरीके से लग लगानी है अब देखिए लग लगानी के बाद आपको कॉट गरनी है अब देखिए सेम इसी तरीके से दुसरी वाली भी बनानी है इसमें भी में सेम इसी तरीके से बना रही हूँ अब देखे इधर भी हम इधर 1, 2, 3, 4, 4 से फिर आपको धागा डाल कर फिर सेम उसी तरीके से बनानी है, तीन चेन डालना है इसका उपर, 1, 2, 3, फिर चेन से आपको डबल कुरूरे से बिने बेन लेना है, एक, दो, तीन इसमें आपको फॉंट और ब्याक का दोनों लिप से बनानी है डवल कुरी से भी ने बेनते हुए तेखे ये उस्टे धागा में कट गर रही हूँ और इसका उपर एक चेन डालना है और फिर एक लूप लेना है और इसका उपर पांच चेन डालना है अब देखे पांच चेन डालने के बाद ये नीचे है नीचे साइड में एक, दो, तीन, चार, चार डबल कुरी से के पिछे से आपको फिर सिली बिस्टिस लगानी है देखे इस तरीके से बनाएगा आप देखे इमें दागा कट गर रही हूँ और इमें लग लगा रही हूँ देखे इस तरीके से आपको लग लगानी है ये लग लगाना जरूरी है इसलिए मैं बता रही हूँ देखे ये दागा कड़ गर रही हूँ, ये वाला धागा म्याजिग लूप का है, देखे इस तरीके से बनने के बाद बहुत ही संदरना बन कर आ रहा है, अब चाहिते इस तरीके से किसी भी साइज में बना सकते हैं, देखे ये में लगा चुकी हूँ इसमें, अब देखे पी करिएगा लगाने के बाद में यह दागा फिर छुपा रही हूं अब इसका उपर आपको टोपी बनाने के लिए मैजिक लुप बनानी है तीन जेन बनानी है फिर इसी तरीके से डबल कुरुषी बिने बेन लेना है आपको डबल कुरुषी बिने बेन लेना है आप चाहितो कॉम भी कर सकते हैं इसी तरीके से आपको लंबा साइज में डबल कुरुषी बिने बेन लेना है सारी एकी साइज का बनानी है ये बात आपको दियान देना है देखे इस तरीके से म्याजुक लूप से डबल कुरी से बिने बिनते हुए 24 बार बनानी है देखे 24 बार बनानी के बाद इसकी उपर वाली चेन में आपको फिर कनेट गननी है देखे इसका उपर तीन चेन डालना है अब देखे इसी होल में से आपको फिर डबल कुरू से बिने बेन लेना है देखे इसमें मैं ब्याक लूप से डबल कुरू से बिने बिन रही हूं एकी होल में से दो बार ये बात आपको ध्यान देना है सारी में आपको इस तर्के से बनानी है ब्याक लूप से डबल कुर से बिना बेल लेना है सारी चेन में दो दो बार ये बात आपको ध्यान देते हुए बनाना है देखे इस तर्के से बनाईएगा साइज के हिसाब से आप कम बेसिक गहा सकते हैं कोई बात नहीं देखे इस तरीके से बनाने के बाद में इतनी बना रही हूं अब देखे इस तरीके से डबल कुरे से बिने बीनते हुए लास्ट में आ रही हूं अब देखे इधर यह म्याजुक लूप का गाट टाइट गरना है अब देखे इसका उपर तीन चेन है इसमें आपको उपर वाली चेन में कनेक गरनी है देखे इतनी बनाने के बाद अब देखे यह धागा में कट गर रही हूं और यह म्याजिक लूप का धागा भी आपको इस तरीके से लग गरना है अब देखे इतनी बनने के बाद इस तरीके से आपको 20 सेंटर से इसका बाल बाहर निकालना है और फिर आपको सिलने है इस तरीके से सिल सकते हैं आपको जो सर की गोलाई है उससे भी आपको सिलते हुए जाना है यह बात आपको ध्यान देना है और थात नीचे का जो धागा का हिस्सा है वो भी लेकर आपको सीलने है यह आपको द्यान देना है इसी तरीके से सीलते हैं हम देखिए इधर भी आपको नीचे का हिस्सा लेकर सीलने है मिलाते हुएं इसी तरीके से बनाईगा ऋनीचे खुआ शाये ओको एक दुबार नट लगाने है देखिए इसस तरीके से बनाईगा अब देखिए ये बन कर रेड़ी है बहुत ही संदर और बहुत ही खुबसुरत है आप चाहे तो किसी भी साइज में आराम से बना सकते हैं यह वीडियो देखने के बाद आपको कैसा लागा कमेंट करके जरूर बताइए अभी तक नाए हो तो पिलिस सब्सक्राइब गरिए और देखिए इसमें में आपको यह क्याप जो इस तरह का ह है इसी तरीके से आपको किस तरीके से बनाना है मैं आपको फिर इस वीडियो में बता रही हूं देखिए इस तरीके से थोड़ी ग्याप छोड़ते हुए आपको सेलने हैं और सेलने के बाद यह इस तरह का बनकर आता है और इस तरीके से भी आप लगा सकते हैं और फिर आपको सिलने हैं आज का ये डॉल बनाने के तारीके आप क्या से लगा कमेंट करके जरूर बताईए अभी तक नाए हो तो फिलीज सब्सक्राइब करिए हम दूसरी वेडियों मिलते हैं तब तक के लिए दीपानेटिंग चानेल धन्यवाद